हेलो एवरीवन, SK designer में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में ब्यूटीफुल baju design बनाना बताएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बाजू का लंबाई है 4.5 इंच, चौड़ाई है 10 इंच, नीचे की तरफ से सेम बराबर चौड़ाई है 10 इंच, इस तरफ से हमारी लंबाई है 2 इंच। अब इस तरह से बाजू को सीधा कर लेना है। ऊपर की तरफ से 2 इंच पे निशान लगा लेना है, उसके नीचे हमें 1 इंच पे निशान लगा लेना है। इस निशान को सीधा कर लेना है। अब हमें ऊपर की तरफ से 1.25 इंच चौड़ाई पर निशान लगा लेना है। अब यहाँ से 5 शेप थोड़ा सा देते हुए इस तरीके से मिला लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए निशान लग चुका है। अब हमें नीचे की तरफ से इस तरह से क्रॉस में निशान लगा लेना है, जैसे हम लगा रहे हैं सेम इसी तरीके से ऐसे आपको भी लगाना है। तो यहाँ पर देख लीजिए निशान लग चुका है। जहाँ से निशान लगाया वहां से हमें कटिंग कर देना है एक्स्ट्रा कपड़े को। तो यहाँ पर देख लीजिए कटिंग हो चुका है। बाजू को आपको सीधा करके दिखा देते हैं। यहाँ एक्स्ट्रा कपड़ा हमारा है ज्वाइंट करने के लिए, उसे हम अलग कर लिए हैं। दोनों बाजू को हम अलग कर दिए हैं कटिंग करके। ये देख लीजिए इस तरीके से एक बाजू को हम आपको अच्छी तरीके से बना के बताएंगे, सेम इसी तरीके से आपको दूसरी बाजू तैयार कर लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से आपको रखना है और यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है जॉइंट वाला अस्तर। ये देख लीजिए हमारा जॉइंट हो चुका है। सेम इसी तरीके से आपको दूसरी तरफ से भी जॉइंट कर लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए जॉइंट हो चुका है। एक्स्ट्रा धागे को कटिंग करके निकाल देना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। अब यहाँ पर हम कपड़ा ले लिए, कपड़े के ऊपर अच्छी तरीके से अस्तर को सेट कर लेना है। सेट करके हमें डिजाइन पर पिन लगा लेना है। पिन लगा के यहाँ पर सिलाई लगा लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है। धागे को कटिंग कर देना है। अब हमें नीचे की तरफ से अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। आपको यहाँ पर एक पॉइंट ही पकड़ना है, ज्यादा नहीं पकड़ना है। इसी में से हम पलटी करेंगे तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है। धागे को कटिंग कर देना है, एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है। तो यहाँ पर देख लीजिए कटिंग हो चुका है। अब हमें ऊपर की तरफ से एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है।
तो यहाँ पर देख लीजिए कटिंग हो चुका है। अब हमें छोटे छोटे कट लगा लेना है बीच में। इससे यह होता है कि आप पलटी करेंगे अच्छी तरीके से आपका पलटी हो जाएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए कट लग चुका है। अब इसी में से हमें पलटी कर लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर देख लीजिए पलटी हो चुका है हमारा। अब हमें अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है। धागे को कटिंग कर देना है। ऊपर की तरफ से अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है। धागे को कटिंग कर देना है। अब हमें बाजू को उल्टा कर लेना है। इस तरह धागे को कटिंग करके निकाल देना है। अब हमें बाजू के चारों तरफ से सिलाई लगा लेना है। इससे यह होता है कि आपके बाजू में सुकड़ापन नहीं आएगा और अस्तर और कपड़ा दोनों बराबर फिटिंग आएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए एक तरफ से हो चुका है। सेम इसी तरीके से दूसरी तरफ से भी सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है। धागे को कटिंग कर देना है। इस तरह कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है। तो एक तरफ से कटिंग हो चुका है। सेम इसी तरीके से दूसरी तरफ से भी कटिंग कर लेना है इस तरह कपड़े को। तो यहाँ पर देख लीजिए कटिंग हो चुका है। अब इसको बगल में रख लेना है। अब यहाँ पर देख लीजिए डिजाइन के लिए हम कपड़ा ले लिए हैं। तो कपड़े को दोनों तरफ से फोल्ड कर लेना है, बीच में एक और फोल्ड करके सिलाई लगा लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से, जैसे हम नॉर्मल डोरी बनाते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है। इस तरह कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है। यहाँ पर छोटे छोटे इस तरीके से पीस तैयार कर लेना है 1-1 इंच का। तो यहाँ पर देख लीजिए इसे बगल में रख लेंगे। अब यहाँ पर देख लीजिए हम बाजू ले लिए, यहाँ से इस तरह से फोल्ड कर लेना है डिजाइन को। अब आधा इंच ऊपर की तरफ से छोड़ देना है। अब यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है। सेम इसी तरीके से आधा इंच छोड़ते हुए हमें डिजाइन को बैठाते जाना है जो हम डोरी तैयार किए हैं।
सेम इसी तरीके से पूरे डिजाइन पे हमें बैठा लेना है ऊपर की तरफ से। तो यहाँ पर देख लीजिए ऊपर के पार्ट में हमारा लग चुका है। अब यहाँ पर देख लीजिए हम डोरी ले लिए हैं। अब इस तरीके से हमें अंदर डाल लेना है। यहाँ पर देख लीजिए ये हमारा सीधा नहीं है, अब इस तरीके से डालेंगे तो आपका आ जाएगा। आप छोटी वाली पिन से आप डाल सकते हैं, तो हमारे पास यहाँ पर देख लीजिए छोटी वाली पिन नहीं है तो हम इससे भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर देख लीजिए डला चुका है। ऊपर की तरफ से गांठ लगा लेना है। अब यहाँ पर हमें अच्छी तरीके से सेट करके डोरी को इस तरीके से पक्की कर देना है। तो यहाँ पर देख लीजिए पक्की हो चुका है। सेम इसी तरीके से हमें दूसरी तरफ से भी पक्की कर लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए इस डोरी को हम बगल में कटिंग करके रख दिए हैं। अब यहाँ पर गांठ लगा लेना है और सेम इसी तरीके से इस तरफ से भी पक्की कर लेना है, इससे आपका निकलेगा नहीं डोरी। तो यहाँ पर देख लीजिए पक्की हो चुकी है। धागे को कटिंग कर देना है, एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है। ये देख लीजिए कंप्लीट हो चुका है ऊपर वाला पार्ट। अब यहाँ पर देख लीजिए हम कपड़ा ले लिए, कपड़े की चौड़ाई है 3.5 इंच, चौड़ाई लंबाई है 3.5 इंच, सेम बराबर है। अब इस तरीके से हमें क्रॉस में फोल्ड कर लेना है। अब एक और फोल्ड करके अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है, जैसे हम लटकन बनाते हैं सेम उसी तरीके से। तो सेम इसी तरीके से दूसरा भी पार्ट बना लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए दूसरा भी पार्ट बन चुका है। एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल लेना है। अब इसे हमें पलटी कर लेना है। इस तरीके से नोक से इसका कोना अच्छी तरीके से निकाल देना है। तो यहाँ पर देख लीजिए एक हमारा कंप्लीट हो चुका है। सेम इसी तरीके से दूसरा भी हमें पलटी करके कंप्लीट कर लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए दूसरा भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। ये देख लीजिए इस तरीके से। अब यहाँ पर देख लीजिए हम सुई ले लिए, इसके अंदर निकाल लेना है। ये देख लीजिए इस तरीके से अंदर की तरफ से। अब यहाँ पर हम मोती ले लिए हैं। अब हमें फटाफट मोती को इस तरीके से सुई के अंदर डाल देना है। तो यहाँ पर देख लीजिए हमारा एक बन चुका है। अब हमें नीचे की तरफ से सुई को इस तरीके से डालना है और हमें सुई को अंदर की तरफ से निकाल भी देना है। अब हमें मोती इस तरीके से पक्की कर लेना है। पक्की करने से यह होता है कि मतलब आपका ये जो बनाए हैं लटकन वो इधर उधर नहीं होगा, तो इसीलिए हम इसको पक्की कर दिए हैं धागे को। अब यहाँ पर देख लीजिए मोती ले लेना है, मोती को अंदर की तरफ से डाल देना है।
यहाँ पर देख लीजिए बराबर होना चाहिए। यहाँ पर देख लीजिए बराबर हो चुका है। अब इसको हमें इस तरीके से डाल देना है। अब अंदर की तरफ से हमें इस तरह से पक्की कर देना है धागे को। तो यहाँ पर देख लीजिए धागे को कटिंग कर देना है। यहाँ पर देख लीजिए लटकन भी एकदम कंप्लीट तैयार हो चुका है। यहाँ पर हम 100 बटन लगा लिए हैं। तो एक हम आपको बाजू बना के दिखा दे हैं, सेम इसी तरीके से आपको दूसरा भी बाजू बना लेना है। फ्रेंड्स कैसा लगा हमारा ब्यूटीफुल बाजू तो कमेंट करके जरूर बताना। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करें, नए चैनल तो सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।